आप सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study centre पर स्वागत है। आज हम सभी वीडियो लेकर आए हैं आप सभी के लिए West Bengal board class twelve के सभी स्टूडेंट के लिए। हिंदी सब्जेक्ट का ये वीडियो अपडेट है और इस वीडियो के ज़रिए आप सभी एग्ज़ाम में आसानी से पाँच नंबर ला पाएँगे, क्योंकि आज हम सभी हिंदी साहित्य का इतिहास इस टॉपिक का डिस्कस करेंगे। तो आप सभी को पता है कि हिंदी साहित्य का इतिहास से पाँच MCQ Question आएगा आपके एग्ज़ाम में और उसी का डिस्कशन आज के इस पूरे वीडियो में किया जाएगा। लगभग पाँच से छः मिनट के इस वीडियो को देखकर आप पाँच अंक आसानी से ला सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। जो भी नए जुड़े होंगे चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हिंदी साहित्य के इतिहास में पहला क्वेश्चन, रामचरितमानस किस भाषा में रचित है? तो इसका आंसर होगा अवधी भाषा। क्या होगा? अवधी भाषा। दूसरा है, प्रकृति का सुकुमार कवि किन्हें कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा सुमित्रानंदन पंत। क्या होगा? सुमित्रानंदन पंत। और कौन सी रचना मैथिली शरण गुप्त की नहीं है? तो देखिए, रसीम रथी नहीं है, बाकी बात भारत भारती, जयद्रथ वध और पंचवटी, ये र, ये किनकी रचना? मैथिली शरण गुप्त की। छायावाद नाम का परिवर्तन किया किसने? तो छायावाद नाम का परिवर्तन जो किया गया है मुकुटधर पांडे जी के द्वारा किया गया है। ठीक है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं, आप सभी देख सक रहे हैं यहाँ पर कि कौन कौन से साल में पूछा गया है, देख लीजिए यहाँ से। ठीक है, अगला है सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक कौन थे? आंसर होगा चिंतामणि घोष। अगला क्वेश्चन, दीप शिखा के रचनाकार हैं महादेवी वर्मा। उपन्यास सम्राट किसे कहा गया है? प्रेमचंद जी को। किसे कहा गया है? प्रेमचंद जी को। हिंदी का प्रथम महाकाव्य है प्रिय प्रवास। क्या है? प्रिय प्रवास। भारत भारती किनकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त। महादेवी वर्मा किस धारा की कवित्री हैं? छायावाद। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई? 1800 ईस्वी में। रसीम रथी के रचनाकार कौन है? दिनकर जी। इनका पूरा नाम रामधारी सिंह दिनकर। निम्नलिखित में से कौन प्रयोगवादी कवि नहीं है? प्रसाद जी। कामायनी किस विधा की रचना है? महाकाव्य है। निम्नलिखित में से कौन छायावादी कवि नहीं है? तो दिनकर जी। मोचीराम किस कवि की रचना है? धुमील। किसकी है? धुमील। कार्ल मार्क्स का प्रभाव किस वाद पे पड़ा? आंसर होगा प्रगतिवाद। हिंदी के प्रथम समाचार पत्र उदंत मार्तंड। महावीर प्रसाद द्विवेदी किस युग के रचनाकार हैं? द्विवेदी युग। पंत जी को किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? चिदम्बरा। हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कहाँ प्रकाशित हुआ? कलकत्ता यानी कोलकाता। प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? द्विवेदी युग। मैथिली शरण गुप्त की रचना है साकेत। सरोज स्मृति किस विधा की रचना है? कविता। खड़ी बोली की व्युत्पत्ति किस अपभ्रंश से हुई है? सौर सैनी।
मैथिली शरण गुप्त किस युग के साहित्यकार हैं? द्विवेदी युग। खड़ी बोली की उत्पत्ति हुई है अर्ध मागधी से। हिंदी का प्राचीनतम उपलब्ध ग्रंथ Prithviraj Raso Fort William College 1800 ईस्वी में स्थापित हुआ। किस निबंधकार को छायावाद का भाषा का जादूगर कहते हैं? शिव पूजन सहाय को। द्विवेदी युग का नामकरण महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पे पड़ा। जूही की कली किस कवि की रचना है? तो निराला की रचना है। वैदेही वनवास की रचना अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। तो अगर आएगा हरिऔध जी का पूरा नाम तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। साय में धूप किन की रचना है? दुष्यंत कुमार। बोलचाल की हिंदी का सर्वप्रथम रूप मिलता है कुएल माला। आधुनिक काल का नामकरण किसने किया? तो आधुनिक आचार्य शुक्ल ने किया, जो कि गद्य काल के थे। छायावाद के प्रयोग या नामकरण मुकुटधर पांडे ने। पुरानी जूतियों का कोरस नागार्जुन जी की रचना है। निराला जी की कौन सी रचना नहीं है? तो ताज नहीं है। बाकी बात कुकुरमुत्ता, फिर विधवा, राजे ने रखवाली की, ये निराला जी की है और ताज नहीं है। यात्री के नाम से जाना जाता है यात्री और बाबा नागार्जुन जी को। असली नाम वैद्यनाथ मिश्र। मुंशी प्रेमचंद का पूरा नाम, असली नाम था धनपत राय श्रीवास्तव। उर्दू में मुंशी प्रेमचंद को कहते थे नवाब राय। तो कौन सी रचना मैथिली शरण गुप्त की है? तो बुद्ध। दिनकर किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला उनको? तो उर्वशी। लहर किसकी रचना है? तो जयशंकर प्रसाद। आचार्य शुक्ल के अनुसार आधुनिक काल कब शुरू हुआ? उन्नीसवीं सदी विक्रम संवत में। निम्न में से किस विधा का अधिक विकास भारतेंदु काल में हुआ? तो नाटक का। खड़ी बोली को परिमार्जित करने का श्रेय गया आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी को। तितली जयशंकर प्रसाद की रचना है। तार सप्तक का प्रथम प्रकाशन वर्ष है 1943। सुकूल की बीवी के रचनाकार निराला जी हैं। खड़ी बोली किस लिपि में लिखते हैं? तो देवनागरी में लिखते हैं। बाबा यात्री नागार्जुन जी हैं। महादेवी वर्मा किस युग की साहित्यकार हैं? छायावाद। इनमें से भारतेंदु मंडल के रचनाकार नहीं हैं तो रामचंद्र शुक्ल। इनमें से छायावादी कवि हैं तो छायावादी कवि बहुत सारे हैं, लेकिन आप लोग ऑप्शन पे ध्यान रखिएगा, इस तरह के क्वेश्चन में ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। खुरदुरे पैर नागार्जुन जी की रचना है। प्रथम कवि कौन है हिंदी का? पुष्य। सरहपा किस भाषा का कवि हैं? हिंदी। झरना प्रसाद जी ने लिखा है। भारत भारती दिनकर जी ने। हिंदुस्तान का तोता अमीर खुसरो जी, ठीक है। निराला पत्रिका के संपादक तो मतवाला। किस पत्रिका के संपादक थे? तो निराला जी मतवाला के। प्रजा हितैषी नामक पत्रिका कहाँ से निकलती है? कानपुर से। तो चलिए, उम्मीद है आप सभी को ये जो वीडियो है अच्छा लगा होगा, आपके लिए यूजफुल होगा। और इसे आप लोग अगर एक बार दो बार एग्जाम से पहले सुन लेंगे तो आप उम्मीद करता हूँ कि आपका चार से पाँच नंबर यहीं से आ जाएगा। इसी तरह के कई महत्वपूर्ण वीडियो आप लोगों के लिए मैं लेकर आऊँगा, तो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि अभी से लेकर एग्जाम तक इसी तरह के शॉर्ट लॉन्ग के Important Question के वीडियो आपको हमारे द्वारा प्रोवाइड किए जाएंगे। साथ ही साथ जो जो नए जुड़े हैं उन लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन है, हमारे चैनल पर लाइव क्लासेस पिछले एक महीने से कराई गई थी। अगर आपको लेसन समझना होगा, लॉन्ग क्वेश्चन समझना होगा तो ऑल सब्जेक्ट के क्वेश्चन आपको लाइव क्लासेस में मिल जाएंगे। और अभी बाकी बचे जितने भी दिन हैं, इन दिनों में नौ बजे रात को लाइव क्लासेस में आप सभी जुड़ जाइए, क्योंकि आज से कंटिन्यू फिर से लाइव क्लास स्टार्ट होगा और आप लोगों को हर एक सब्जेक्ट के जो भी डाउट्स होंगे, लॉन्ग क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन, सभी को कवर कराया जाएगा। मैं एक एक करके प्रीवियस ईयर के हर एक क्वेश्चन को आपको बताऊंगा, Important Question बताऊंगा, साथ ही साथ क्वेश्चन पैटर्न भी समझाऊंगा। तो वीडियो अच्छा लगा होगा, चैनल पे जुड़ने के लिए, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद आपका।